जय माता दी दोस्तों, आपने माँ जगदम्बा की एक तस्वीर तो देखी होगी जिसमें माँ के हाथ में खड़ग, दूसरे हाथ में स्वयं का ही मस्तक है और उनके मस्तकहीन धड़ से रक्त की तीन धाराएं फूट रही हैं। वे रक्त धाराएं तीन मुखों में प्रवेश कर रही हैं। माता के पैरों के नीचे एक स्त्री पुरुष भी दिखाई देते हैं। वह माँ छिन्नमस्ता का स्वरूप है। यह देवी का वह स्वरूप है जब वह पूरी सृष्टि से दुष्टों का विनाश करती जा रही थी। त्रिनेत्रधारी माता का कंठ सर्पमाला और मुंडमाला से सुशोभित है। खुले बाल, जिह्वा बाहर, दाएं हाथ में खड़ग और बाएं हाथ में अपना ही कटा मस्तक है। कटे हुए धड़ से रक्त की तीन धाराएं फूट रही हैं। दोनों ओर उनकी सखियां जया और विजया खड़ी हैं, जिन्हें वह रक्तपान करा रही हैं, स्वयं भी रक्तपान कर रही हैं। यह प्रतीक है कि माता के लिए अपनी संतानों की रक्षा कितनी महत्वपूर्ण है। वह अपना मस्तक काट सकती हैं, उसे अपना रक्त भी पिला सकती हैं। पैरों के नीचे स्त्री पुरुष युगल प्रतीक है कि कामेच्छा का बलपूर्वक दमन भी करना चाहिए। छिन्नमस्ता मंदिर झारखंड के रांची से करीब 80 किलोमीटर की दूर राजप्पा में स्थित है। यह भारत के सर्वाधिक प्राचीन मंदिरों में से एक है। असम के कामरूप स्थित मां कामाख्या के मंदिर के बाद यह दूसरा सबसे बड़ा शक्तिपीठ है। यह स्वरूप 10 महाविद्याओं में से पांचवी मां छिन्नमस्ता या छिन्नमस्तिका का है। आज हम आपको इससे परिचित कराने जा रहे हैं। मां ने ऐसा स्वरूप आखिर क्यों लिया था? एक बार शिव प्रिया मां पार्वती मंदाकिनी नदी में स्नान करने के लिए गई हुई थी। साथ में उनकी प्रिय सखी जया और विजया भी थी। माता को भूख की अनुभूति हुई, इससे उनका स्वरूप काला पड़ गया। उनकी सखियों को भी बहुत भूख लगी। दोनों ने माँ पार्वती को कई बार टोका और कहा कि भूख लगी है, परंतु उस समय महामाया प्रकृति में लीन थी। मंदाकिनी में स्नान के बहाने वह पूरे जगत पर करुणा बरसा रही थी। उन्होंने जया विजया की बात अनसुनी कर दी, लेकिन जया विजया ने माँ जगदम्बा को टोकना बंद नहीं किया। हार कर जया विजया ने कहा, एक माता अपने शिशु की रक्षा के लिए, उसकी भूख मिटाने के लिए अपना रक्त भी पिला सकती हैं। आप तो संसार की पालक हो, सबकी भूख शांत करती हो, क्या हमारी भूख नहीं मिटेगी? जया विजया जैसी प्रिय सखियों के ताने सुनकर माता पार्वती सचमुच क्रोधित हो उठी। जगदम्बा नदी से बाहर आई और उन्होंने अपना खड़ग का आवाहन किया और अपना सिर काट दिया। उनके धड़ से रक्त की तीन धाराएं निकली, जिसमें से दो धाराएं जया विजया के मुंह में गईं और तीसरी धारा स्वयं जगदम्बा के मुंह में आकर गिरी। तीनों ही वह रक्त पीने लगी। माँ जगदम्बा ने स्वयं अपना ही रक्त पी लिया तो उनका स्वभाव और भी उग्र हो गया। पूरे देवमंडल में त्राही त्राही मच गई। देवी का यह उग्र रूप देखकर देवगण भय से कांपने लगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं। हमारी अगली वीडियो में बताया गया है एक ऐसे मंदिर के बारे में जिसमें औरतों का जाना सख्त मना है और वहां जाने से लोग घबराते हैं। जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी सारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।